Hello students, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. Students, आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ विज्ञान की पाठ्य योजना। अगर उप विषय की बात करेंगे तो आप लोग जीव विज्ञान में इस चैप्टर को पढ़ा सकते हैं। तो अगर आप लोगों को इसी तरीके से पाठ्य योजना की वीडियो डेली बेसिस पे देखना है, सूक्ष्म पाठ्य योजना की वीडियो डेली बेसिस पे देखना है, साथ ही साथ अगर आप लोग बीएड कर रहे हैं, अगर बीएड की क्लासेस लेनी है सभी सेमेस्टर्स की, या फिर आप लोग बीटीसी यानी कि Deled कर रहे हैं, तो आप लोगों को अगर चारों सेमेस्टर की क्लासेस देखनी है तो आप लोग शाम के सात बजे लाइव क्लासेस चलाई जा रही हैं बीएड और बीटीसी की, एक दिन बीएड की, एक दिन बीटीसी की, ठीक है। तो उससे जुड़ना मत भूलिए, शाम को सात बजे लाइव क्लासेस चल रही हैं। और अगर आप लोगों को डेली बेसिस पे इसी तरीके से पाठ्य योजना और सूक्ष्म पाठ्य योजना की वीडियो देखनी है सभी विषयों की, सभी क्लासेस की, तो आप लोग उसके लिए भी बिल्कुल फ्री में Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो के नीचे, इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ है बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ Bell icon दबा के रखिए। बस आप लोग इतना काम करना है। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो देर नहीं करते, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आप जिस पेज से पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं उसके बीचों बीच पहले ऊपर देखिए लिखा गया दैनिक पाठ्य योजना पाँच। आपका जो भी संख्या होगा उसको दैनिक पाठ्य योजना अगर आपके कॉलेज वाले कहते हैं लिखने के लिए तो दैनिक पाठ्य योजना लिखिए, पाठ्य योजना संख्या लिखने के लिए कहते हैं तो सिर्फ पाठ्य योजना लिखिए। दोनों चीज़ें सेम होती हैं, बस आप कॉलेज कॉलेज में थोड़ा थोड़ा चेंज होता है। उसके बाद विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे। आज मैं पेंसिल जो यहाँ पे टच करके लिखता हूँ वो लेना भूल गया हूँ, तो मैं एक एक चीज़ें समझाऊंगा, ध्यान से सुनिएगा आप लोग। कक्षा आठवीं है, दिनांक यहाँ पे लिखना है, डेट लिखना होता है जिससे ये पता चलता है किस डेट में आपने कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई है। विषय विज्ञान का है, उप विषय है जीव विज्ञान का। कालांश यहाँ पे लिख सकते हैं आप, जिस पीरियड में जाएंगे उसकी नंबरिंग करनी होती है। कालांश को ही चक्र कहते हैं, दोनों चीज़ें सेम होती हैं, कालांश या फिर चक्र। कहीं कहीं कॉलेज में कालांश लिखवाया जाता है, कहीं कहीं पे चक्र लिखवाया जाता है। तो दोनों का मतलब यही होता है कि आप जिस पीरियड में जाएंगे, जैसे पहले पीरियड में गए तो पहला लिखिए, दूसरे पीरियड में गए तो सेकंड लिखिए, थर्ड पीरियड में गए थर्ड लिखिए, अपने जिस पीरियड में जाएंगे उसके अनुसार लिख लीजिएगा। प्रकरण है मित्रवत सूक्ष्मजीव, आपको हानिकारक सूक्ष्मजीव और सूक्ष्मजीव की वीडियो मैं प्रोवाइड कर चुका हूँ, उसको देखना तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा या फिर वीडियो के ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। समय अवधि है पैंतीस मिनट का। अब आपका आता है पहला हेडिंग प्राप्य उद्देश्य। इसको ही शिक्षण उद्देश्य भी कहते हैं, इसको ही विशिष्ट उद्देश्य भी कहते हैं। इसको दो कॉलम में डिवाइड कर लीजिए, प्राप्य उद्देश्य, दूसरी तरफ लिखिए अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन। इसमें आपका जो टॉपिक होता है, जैसे हमारा आज का टॉपिक क्या है, प्रकरण मित्रवत सूक्ष्म जीव। तो इस टॉपिक को पढ़ाने के बाद बच्चों को आप क्या सिखाना चाहते हैं, उनके अंदर किस प्रकार के ज्ञान का विकास करना चाहते हैं, उसके बारे में कम से कम दो से तीन पॉइंट, मैक्सिमम पाँच से छः पॉइंट लिखना होता है। तो देखिए पहला पॉइंट लिखा गया ज्ञानात्मक, विद्यार्थी मित्रवत सूक्ष्म जीवों का प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट इसमें विद्यार्थी मित्रवत सूक्ष्म जीवों का प्रत्याभिज्ञान कर सकेंगे। दूसरा हेडिंग इसमें अवबोध। इसमें पहला पॉइंट है विद्यार्थी मित्रवत सूक्ष्म जीवों के वाणिज्यिक व औषधीय उपयोग, वैक्सीन, मिट्टी की उर्वरता में वृद्धि, पर्यावरण का शुद्धिकरण आदि की व्याख्या कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी मित्रवत सूक्ष्म जीवों का महत्व समझ सकेंगे। तीसरा पॉइंट है इसमें ज्ञानोपयोग। ज्ञानोपयोग में देखिए लिखा गया विद्यार्थी मित्रवत सूक्ष्म जीवों से संबंधित प्राप्त ज्ञान का उपयोग उच्च अध्ययन में कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी मित्रवत सूक्ष्म जीवों से प्राप्त ज्ञान का दैनिक जीवन की नवीन परिस्थितियों में उपयोग कर सकेंगे।
चौथा पॉइंट है कौशल। विद्यार्थी मित्र सूक्ष्म जीवों से होने वाले लाभों को तालिकाबद्ध कर संग्रह कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी मित्र सूक्ष्म जीवों से होने वाले लाभों को चार्ट द्वारा प्रदर्शित कर सकेंगे। पांचवा हेडिंग है इसमें अभिरुचि। अभिरुचि में देखिए लिखा गया विद्यार्थी मित्र सूक्ष्म जीवों से संबंधित साहित्य का स्वेच्छा से अध्ययन कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी मित्र सूक्ष्म जीवों के विषय में जानकारी प्राप्त करने में रुचि ले सकेंगे। और छठवां हेडिंग है इसमें अभिवृद्धि। इसमें देखिए लिखा गया विद्यार्थी मित्र सूक्ष्म जीवों के विषय से संबंधित विभिन्न पहलुओं के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी मित्र सूक्ष्म जीवों से संबंधित वैज्ञानिक तथ्यों के प्रति यहाँ पे विश्वास प्रकट कर सकेंगे। अब इसके बाद अगली हेडिंग आती है शिक्षण सहायक सामग्री। शिक्षण सहायक सामग्री के अंतर्गत जिन भी सामग्रियों की आप सहायता शिक्षण कार्य के लिए लेते हैं अपने शिक्षण कार्य के दौरान, उन सभी सामग्रियों को यहाँ पे आप लिख सकते हैं। तो चार्ट का यूज कर सकते हैं, लपेट फलक का यूज कर सकते हैं, चौक का यूज करेंगे, डस्टर का यूज करेंगे, संकेतक का यूज करेंगे। उसके बाद समस्त कक्षोपयोगी शिक्षण सहायक सामग्री लिख दीजिए, जिसके अलावा अगर कोई यूज करते हैं तो वो भी उसके अंतर्गत आ जाएगी। ठीक है, उसके बाद आपका अगला हेडिंग आता है पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में देखिए लिखा गया विद्यार्थी सूक्ष्म जीवों व उनके आवास के विषय में जानकारी रखते हैं। अब आपका lesson plan का सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग आता है, देखिए लिखा गया प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न को तीन कॉलम में डिवाइड कर लीजिए। क्रम संख्या, छात्राध्यापिका क्रियाएं, छात्र क्रियाएं। छात्राध्यापिका क्रियाएं की जगह पे लड़के हैं तो छात्राध्यापक क्रिया हो जाएगा, लड़की हैं तो छात्राध्यापिका क्रियाएं हो जाएगा, बस इतना अंतर होगा। कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। ठीक, तो यहाँ पे देखेंगे पहला प्रश्न है, हाथ से मिट्टी को पोला करने का कार्य किस औजार से किया जाता है? बच्चे बोलेंगे कुदाली से। ठीक है, दूसरा प्रश्न, कुदाली में लोहे की क्या लगी होती है? बच्चे बोलेंगे लोहे की छड़ लगी होती है। तीसरा है, छड़नुमा व स्पाइरल किसे, किसके आकार होते हैं? आकार हैं, बच्चे बोलेंगे आप सूक्ष्म जीवों के बारे में जानते हैं तो बता ले जाएंगे, छड़नुमा व स्पाइरल जीवाणुओं के आकार होते हैं। चौथा प्रश्न, जीवाणु एक क्या है? बच्चे बोलेंगे जीवाणु एक सूक्ष्म जीव है। फिर पांचवा प्रश्न है, सूक्ष्म जीव और हम आपस में किस प्रकार संबंधित है? तो ये प्रश्न हो जाएगा समस्यात्मक प्रश्न। जैसे समस्यात्मक प्रश्न होगा आपको अपना उद्देश्य कथन लिखना है। देखिए यहाँ पे उद्देश्य लिखा गया, उ कट गया, उद्देश्य लिख लीजिएगा, उद्देश्य कथन। बच्चों इसमें आपको मतलब है कि बताना होता है कि आप कौन सा टॉपिक बच्चों को पढ़ाने वाले हैं। तो यहाँ पे बताया गया है बच्चों आज हम मित्रवत सूक्ष्म जीवों के विषय में विस्तार से पढ़ेंगे। अब इस चैप्टर को पढ़ाना स्टार्ट कर दीजिए। हेडिंग डालिए प्रस्तुतिकरण। ठीक है, देखिए थोड़ा जूम कर लेता हूँ। हेडिंग देखिए लिखा लिखा गया प्रस्तुतिकरण। इसको पांच कॉलम में डिवाइड किया गया है। शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापिका क्रियाएं या फिर छात्राध्यापक क्रियाएं, छात्र क्रियाएं, विधि और प्रविधि, श्यामपट्ट सार। पहला शिक्षण बिंदु है सूक्ष्म जीवों का वाणिज्यिक एवं औषधीय उपयोग। विकासात्मक प्रश्न है छात्राध्यापक कथन वाले में, छात्राध्यापक क्रिया वाले कॉलम में विकासात्मक प्रश्न पहला है, दूध में जामन डालने पर क्या होता है, जो उसको कहीं कहीं पे जोरन भी कहते हैं। उसके बाद आप जो अपने अनुसार जो जिससे दूध दही बन जाता है उसके बारे में पूछा जा रहा है, आप अपने लैंग्वेज में जो भी कहते हैं उसको लिख लीजिएगा। दूध में जामन डालने पर क्या होता है, बच्चे बोलेंगे दही बनता है। दूसरा प्रश्न, दूध से दही बनने के में किसने सहायता की, बच्चे बोलेंगे सूक्ष्म जीवों ने। तीसरा प्रश्न, सूक्ष्म जीवों के वाणिज्यिक एवं औषधि उपयोग कौन से हैं, नहीं बता पाएंगे बच्चे, ये प्रश्नोत्तर प्रविधि था तो प्रविधि वाले कॉलम में लिख दीजिए प्रश्नोत्तर प्रविधि। छात्राध्यापक कथन वाले कॉलम में देखिए उसके बारे में व्याख्या करेंगे।
बड़े स्तर पर एल्कोहल, शराब एवं एसिटिक एसिड के उत्पादन में सूक्ष्मजीवों का उपयोग किया जाता है। जौ, गेहूं, चावल एवं फसलों के रस में उपस्थित प्राकृतिक शर्करा से ईस्ट द्वारा अल्कोहल एवं शराब का उत्पादन किया जाता है। शर्करा के अल्कोहल में परिवर्तन की प्रक्रिया किण्वन कहलाती है। सूक्ष्मजीवों का उपयोग औषधि, प्रतिवैदिक व वैक्सीन बनाने में भी किया जाता है। बीमारी पैदा करने वाले सूक्ष्मजीवों को नष्ट करने वाली तथा उनकी वृद्धि को रोकने वाली औषधि प्रतिजैविक कहलाती है। आजकल जीवाणु और कवक से अनेक प्रतिजैविक औषधियों का उत्पादन किया जाता है, जैसे कोरोना की वैक्सीन का उत्पादन इसी से किया गया था। विद्यार्थी वाले कॉलम में लिखा गया, विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे तथा मुख्य बिंदु अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। व्याख्यान विधि थी तो व्याख्यान विधि लिख दीजिए। और श्यामपट्ट वाले कॉलम में देखिए इसके बारे में बताया गया है, जो भी आपने बताया उसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट। लुई पाश्चर ने किण्वन की खोज अठारह सौ सत्तावन में की। सन उन्नीस सौ उनतीस में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किण्वन कवक सॉरी कवक पेनिसिलिनियम से पेनिसिलिन बनाई। किसी विशेष प्रकार के सूक्ष्मजीव का संवर्धन करके प्रतिजैविक का उत्पादन किया जाता है। बहुत प्रश्न आपका आता है, शर्करा का अल्कोहल में परिवर्तन क्या कहलाता है, बच्चों लेंगे किण्वन। दूसरा प्रश्न है, प्रतिजैविक औषधियाँ किन सूक्ष्मजीवों से संवर्धन से बनाई जाती हैं, बच्चों लेंगे जीवाणु व कवक से। प्रश्नोत्तर प्रविधि लिख दीजिए। अब दूसरा यहाँ पे पॉइंट है शिक्षण बिंदु, वैक्सीन यानी कि टीका। विकासात्मक प्रश्न है, बच्चों को पोलियो से बचाने के लिए क्या पिलाई जाती है, बच्चों लेंगे पोलियो की ड्रॉप। दूसरा प्रश्न है, पोलियो ड्रॉप बच्चों को दिया जाने वाला एक क्या है, बच्चों लेंगे टीका है। तीसरा प्रश्न है, टीका या वैक्सीन क्या कहलाता है, संभावित उत्तर होगा। बच्चे हो सकता है कोई बच्चा आंसर देने का प्रयास करे, ज़्यादातर बच्चे आंसर नहीं दे पाएंगे। प्रश्नोत्तर प्रविधि लिख दीजिए। प्रविधि वाले कॉलम में इसके बारे में व्याख्या करिए। छात्राध्यापिका कथन में या फिर छात्राध्यापक कथन में, जब रोग कारक सूक्ष्मजीव हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं तो उनसे लड़ने के लिए हमारा शरीर प्रति, प्रतिरक्षी उत्पन्न करता है। शरीर को यह भी स्मरण रहता है कि वही सूक्ष्मजीव अगर, विद्यार्थी वाले कॉलम में देख लीजिए, फिर आगे पढ़ाते हैं। विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे तथा मुख्य बिंदु को अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। व्याख्यान विधि, व्याख्यान विधि लिख दीजिए। श्यामपट्ट पर लिखा गया है, छह हैजा, क्षय, चेचक तथा हेपेटाइटिस जैसी अनेक बीमारियां, बीमारियों को आगे बढ़ाते हैं। हमारे शरीर में पुनः प्रवेश करता है तो उससे किस प्रकार लड़ा जाएगा। अतः यदि मृत तथा निष्क्रिय सूक्ष्मजीवों की स्वास्थ्य, स्वस्थ को स्वस्थ शरीर में, व्यक्ति में, के शरीर में प्रविष्ट कराया जाए तो शरीर की कोशिकाएं उसी के अनुसार लड़ने के प्रतिरक्षी उत्पन्न करके रोग कारक को नष्ट कर देती हैं। यह प्रतिरक्षी हमारे शरीर में सदा के लिए बनी रहती है तथा रोग कारक सूक्ष्मजीव से हमारी, हमारी सदा के लिए सुरक्षा होती है। इस प्रकार टीका कार्य करता है। ठीक है, सैम्पल वाले कॉलम में देखिए, ध्यान से देख के लिख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं बहुत प्रश्न के लिए। रोग कारकों से लड़ने के लिए हमारा शरीर क्या उत्पन्न करता है, बच्चे बोलेंगे प्रतिरक्षी। दूसरा प्रश्न है, ये प्रतिरक्षी हमारे शरीर में कब तक बनी रहती है, बच्चे बोलेंगे सदा के लिए। प्रश्नोत्तर प्रविधि लिख दीजिए। अब तीसरा शिक्षण बिंदु है मिट्टी की उर्वरता में वृद्धि एवं पर्यावरण का शुद्धिकरण।
फिर से विकासात्मक प्रश्न है, वे जीव जिन्हें नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता क्या कहलाते हैं? बच्चे बोलेंगे सूक्ष्म जीव। दूसरा प्रश्न है, सूक्ष्म जीवों के वर्गों के नाम क्या क्या हैं? बच्चे बोलेंगे जीवाणु, कवक, शैवाल, प्रोटोजोआ। तीसरा प्रश्न है, जीवाणु व शैवाल मिट्टी की उर्वरा में वृद्धि कैसे करते हैं? बच्चे नहीं बता पाएंगे, संभावित उत्तर हो जाएगा। प्रश्न उत्तर प्रभेद लिखिए, इसके बारे में फिर से व्याख्या करिए। छात्राध्यापक कथन में कुछ जीवाणु एवं नीले हरे शैवाल व वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, कर सकते हैं। इस प्रकार मृदा में नाइट्रोजन का संवर्धन होता है तथा उसकी उर्वरता में वृद्धि होती है। इसे सामान्यतः जैविक नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहते हैं। घरों व बगीचों में से पत्तियों एवं फलों सब्जियों के कचरे को एकत्र करके उसे निपटान के लिए गड्ढे में डालते हैं, पर कुछ समय बाद उसके उनके विघटन से खाद बन जाती है। वास्तव में सूक्ष्मजीव इन हानिकारक एवं दुर्गंध युक्त पदार्थों का निम्नीकरण कर देते हैं, जिससे पदार्थ पर्यावरण का शुद्धिकरण होता है। छात्र वाले कॉलम में लिखा गया, छात्र विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे तथा मुख्य बिंदु अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। व्याख्यान विधि लिख दीजिए। उस यहाँ पर भी लिखा गया कुछ सूक्ष्मजीव व नीले हरे शैवाल वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर सकते हैं। हानिकारक एवं दुर्गंध युक्त पदार्थों का निम्नीकरण करके वे करने के करने के लिए हम सूक्ष्म जीवों का उपयोग करके पर्यावरण का शुद्धिकरण कर सकते हैं। फिर से आपका यहाँ पे बहुत प्रश्न आएगा, नाइट्रोजन स्थिरीकरण कौन से शैवाल कर सकते हैं? बच्चे बोलेंगे नीले नीले हरे शैवाल। दूसरा प्रश्न है, हानिकारक व दुर्गंध युक्त पदार्थों का विघटन कौन करता है? बच्चे बोलेंगे सूक्ष्मजीव। प्रश्नोत्तर प्रविधि लिखिए। अब आपका यहाँ पे प्रस्तुतिकरण समाप्त होता आता है मूल्यांकन प्रश्न। पहला यहाँ पे हेडिंग, पहला प्रश्न है यहाँ पे, ईस्ट का उपयोग निम्न में निम्न के उत्पाद में होता है, चीनी में, अल्कोहल में, खाद में या फिर ऑक्सीजन में। तो आप सभी को पता है अल्कोहल में होता है। दूसरा है नीले हरे शैवाल वायुमंडल वायु से डैश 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 का स्थिरीकरण करके जिससे मिट्टी की उर्वरता में वृद्धि होती है, सत्य है यहाँ पे। तो यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है, फिल इन द ब्लैंक्स में यहाँ पे नाइट्रोजन का होगा। लुई पास्चर ने किण्वन की खोज अठारह सौ सत्तावन में की, सत्य है या असत्य? सत्य है। पेनिसिलिन की खोज किसने की? फ्लेमिंग ने की थी। पांचवा प्रश्न है, टीके की कार्यविधि समझाइए। और लास्ट हेडिंग आप सभी का आता है लेसन प्लान में गृह कार्य। गृह कार्य में बच्चों को घर से करके लाने के लिए होमवर्क जरूर दीजिएगा। यहाँ पे देखिए एक प्रश्न दिया गया, सूक्ष्मजीवों के वाणिज्यिक एवं औषधि उपयोगों की एक सूची तैयार करके लाइए। लास्ट में देखिए पर्यवेक्षक टिप्पणी है, पर्यवेक्षक टिप्पणी करेगा, लास्ट में यहाँ पे नीचे सिग्नेचर कर देगा। तो ये था पूरा का पूरा लेसन प्लान, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी, इससे हेल्प जरूर मिली होगी आप लोगों को। इस वीडियो की अगर पीडीएफ चाहिए बिल्कुल फ्री में आप लोगों को, तो Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल पर जाइएगा, वहाँ से इसकी पीडीएफ बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर इसी तरीके से पाठ्य योजना की वीडियो डेली बेसिस पे देखनी है, सूक्ष्म पाठ्य योजना की वीडियो डेली बेसिस पे देखनी है, या फिर आप लोगों को बीएड की या फिर बीटीसी यानी Deled की क्लासेस लेनी है लाइव में, तो शाम के सात बजे डेली बेसिस पे लाइव क्लासेस चल रही हैं। शाम को सात बजे Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से लाइव क्लासेस से जुड़ना ना भूलें। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।